नमस्कार मैं हूँ जूही वर्मा और आप देख रहे हैं लाइव इंडिया निउस पश्चिम मंगाल की राजनीती की आच अब उत्तर प्रदेश तक पहुँचने लगी है मम्ता बेनर्जी ने एक बार जैश्री राम के नारे का ख्या विरोथ किया बीज़पी विधायकों ने उनके लिए कुछ ऐसे बोल बोलना शुरू कर दिये हैं जो कतई मरियादित नहीं कहे जा सकते इसके अलावा मम्ता ने किसानों के आंदूलन पर भी टिपड़ी की उस पर बीज़पी के बरिया के विधायक ने बड़ा ही विवादित कमेंट किया है ये विधायक है सुरेंदर सिंग कुछ तर प्रदेश से आते हैं बीज़पी विधायक है और उन्होंने पश्चिम बंगाल की तुलना जम्मू कश्मीर से कर दी है सुरेंदर सिंग का कहना है कि जो हाल जम्मू कश्मीर का था वही हाल अब पश्चिम बंगाल का हो गया है जहां कि पुलिस किसी की बाते नहीं सुनती है निरंकुष पुलिस है इतना ही नहीं उन्होंने कहा कि ममता बनर जी का नाम अब निर्दैता बनर जी हो जाना चाहिए वो कतेई ममता बनर जी नाम उन पर सूप नहीं करता यहां तक भी ठीक था पस्चिम बंगाल की जम्मू कश्मीर से तुलना की गई पुलिस प्रशासन को कुछ कुछ कहा गया यह सब सहन करने लायक बात है थी लेकिन इसके बाद जो ममता बनर जी पर उन्होंने टिपड़ी की सवाल पर कि वो ममता बनर जी के कमेंट पर क्या कहेंगे वो बिलकुल नागवार गुजरने वाली टिपड़ी है उन्होंने मम्ता बनर जी की तुलना सीधे सीधे लंकिनी से कर दी लंकिनी यहने रामायन में, मायथलोजी में वो करेक्टर है जो लंका की पहरेदारी के लिए बाहर बैठी एक राक्षसी थी काफी famous character भी है हाला कि बहुत ही कम देर के लिए रामायन में वर्णन आता है लेकिन हनुमान जी के साथ उनके समवाद इतने हैं कि लंकिनी के character को नजर अंदास करके रामायन में अंदर नहीं बढ़ा जा सकता उसी लंकिनी से मम्ता बनर जी की तुलना हुई है ना सिर्फ मम्ता बनर जी बलकि राहुल गांधी के लिए भी कुछ अपशब्द कहे गए हैं और उन्होंने राहुल गांधी को कहा है कि वो तो इटली बाले हैं इटली जाते रहते हैं और इस तरीके से उन्होंने राहुल गांधी पर भी विवादित बयान दिये हैं इससे ये अंदाजा लगाया जा सकता है कि BJP पेश्चिप बंगाल में पूरी मेहनत तो कर ही रही है ममतब एनरजी की सरकार को हराने के लिए लेकिन BJP के कुछ विधायक ऐसे हैं जो जिनके बिगडे बोल पार्टी को नुकसान भी पहुंचा सकते हैं नमस्कार